जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों, जो भी स्टूडेंट SSC gd में ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो आज उनके लिए एक बड़ी जानकारी है और आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो दोस्तों, काफी सारे स्टूडेंट जो SSC gd में अप्लाई किए हैं, जब वो अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करते हैं तो उनको Content Not Verified आ रहा है। अब काफी सारे अभ्यर्थी परेशान है कि यार हमने तो पैसा भी जमा कर दिया, फोटो सिग्नेचर जो भी डाटा हमसे मांगा गया हमने SSC gd में ऑनलाइन अप्लाई करते समय ये डाटा उनको दिया, लेकिन यहाँ पर जब हम अपना प्रिंट आउट करते हैं या अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करते हैं तो Content Not Verified आ रहा है। इसका मतलब क्या, क्या हमारा फॉर्म रिजेक्ट हो गया? तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि किसका फॉर्म रिजेक्ट होगा और किसका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। यदि Content Not Verified आ रहा है तो इसका मतलब क्या, ये कब तक कंटेंट वेरीफाइड का ऑप्शन टिक लग जाएगा, ये भी आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, तो बने रहिए इस वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले एक चीज आप लोगों के लिए कि प्लीज दोस्तों SSC gd का जो एग्जाम डेट है, जो आप लोगों को हमने पिछले वीडियो में बताया था SSC gd का एग्जाम डेट बढ़ सकता है। दोस्तों यहाँ पर कोई भी सूचना ऑफिशियल नहीं आई है कि SSC gd का जो एग्जाम है वह आगे बढ़ेगा। जो डेट है उसी डेट में आप लोगों की एग्जाम होना है। दोस्तों अब आप अपने पढ़ाई पर फोकस कीजिए क्योंकि समय कम है, समझ गए दोस्तों, पोस्ट की भी संख्या कम है और समय भी कम है, इसीलिए भाई पढ़ाई में बिल्कुल भी कटौती नहीं करनी है, जोरदार पढ़ाई आप लोगों को करनी है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हम जानेंगे और इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कि एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करना है। तो देखिए ये स्क्रीनशॉट स्टूडेंटों के द्वारा भेजा गया है, देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर दिया गया application status constable GD, central arm police force, CAPF, NI, SSF, rifleman GD, Assam rifles examination 2024। अब देखिए यहां पर बताया गया है registration status complete, content not verified, photo signature upload uploaded, content not verified. फिर यहां पर देख लिए apply form complete, content not verified, payment status complete, application status application received, content not verified. अब काफी स्टूडेंट यार हर जगह Content Not Verified, कंटेंट किसी एक में लगा रहा था तो चलो स्टूडेंट बोलता चलो ये किसी एक में लगा है। जब हमने फोटो भी अपलोड कर दिया, जब हमने सिग्नेचर भी अपलोड कर दिया, सब कुछ अपलोड कर दिया, तो ये Content Not Verified का मतलब क्या? तो चलिए सबसे पहले आज इस वीडियो में जानेंगे कि एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करना है। और दोस्तों हम आप लोगों को बता दें कि आप लोगों को लग रहा है कि SSC gd में फॉर्म रिजेक्ट नहीं होता है तो आप गलत है, SSC gd में फॉर्म रिजेक्ट भी होता है। अब किस बंदे का फॉर्म रिजेक्ट होगा वो भी आप लोग समझ लीजिए। तो देखिए दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पर करना क्या है, तो आप लोगों को एसएससी के वेबसाइट पर आ जाना है। और दोस्तों जैसे आप लोग एसएससी के वेबसाइट पर आइएगा तो दोस्तों अभी जो हम आप लोगों को लाइव प्रूफ करके दिखाते तो अभी SSC gd का वेबसाइट पूरी तरह से जाम चल रहा है, क्योंकि यहाँ पर SSC gd वालों को SSC gd वालों को एडिट का ऑप्शन दिया गया है, किसी का फॉर्म गलत हो गया, किसी का फॉर्म कुछ हो गया है तो करेक्शन का मतलब कि समय दिया गया है, इसीलिए अभी ज्यादा ये जाम चल रहा है। तो यहाँ पर अपना पासवर्ड, रजिस्ट्रेशन आईडी और यहाँ पर अपना पासवर्ड और ये कैप्चा कोड फिलअप करके जैसे आप लॉगिन कीजिएगा तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, आप लोगों के सामने यहाँ पर ये सामने आ जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर ये आ जाएगा। अब आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर कांस्टेबल gd का जो एग्जामिनेशन 2024 लिखा हुआ है, यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों अप्लाई है, प्रिंट है। यदि आप अपना फॉर्म प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, समझ गए। तो यहाँ पर क्या करना है, ये जो पेमेंट स्टेटस है इस पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करना है। जैसे आप पेमेंट स्टेटस पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो आप लोगों के सामने ये खुलकर आ जाएगा, समझ गए। अब यहाँ पर देख लीजिए, और आपने सारा डाटा डाल दिया है, समझ गए, सारा डाटा आपने डाल दिया है, फिर भी आपको ये आ रहा है। तो किस किस को Content Not Verified आ रहा है इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, आगे हम बताएंगे कि Content Not Verified क्या है। अब यहाँ पर चलते हैं, यहाँ पर समझ गए, अपना एप्लीकेशन आप ऐसे चेक कर सकते हैं। इसके बाद आप जाइएगा ऑप्शन कम परफॉर्मेंस फॉर्म में, तो यहाँ पर देखिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दिख जाएगा, यहाँ पर आपका नाम दिख जाएगा, यहाँ पर आपका फी, तो देखिए यहाँ पर फी भी दिख जाएगा, और नंबर ऑफ अटेम्प्ट एक, और देखिए एप्लीकेशन रिसीव्ड, एप्लीकेशन आपका रिसीव है, कंटेंट, Content Not Verified और पेमेंट स्टेटस कंप्लीट है। यहाँ पर देख लीजिए, समझ गए। ऐसे जब कीजिएगा तो आपको यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर आइए तो दोस्तों सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पर कुछ अभ्यर्थियों का ये आ रहा है, देख लीजिए वही है registration status complete, photo signature uploaded, apply form complete, payment status incomplete और एप्लीकेशन इनकम्प्लीट। अब देखिए दोस्तों हम आप लोगों को बता दें, यदि जिस भी स्टूडेंट का जिस भी स्टूडेंट का यदि ऐसा payment status incomplete, application status incomplete आ रहा है, भाई इनका फॉर्म जो है वह रिजेक्टेड हो जाएगा, ये समझ लो, इनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। यदि आप रजिस्ट्रेशन स्टेटस सबका कंप्लीट होगा, यदि आप फोटो सिग्नेचर नहीं डाले हैं तो यहां पर भी आपका अनकम्प्लीट दिखेगा। देखिए इस स्टूडेंट में पेमेंट स्टेटस इनकम्प्लीट है, मतलब ये इन्होंने पेमेंट नहीं किया, समझ गए, एप्लीकेशन को फुल फिल नहीं किया, मतलब इनका एप्लीकेशन जो है वह इनकम्प्लीट है, आधा अधूरा है, पेमेंट नहीं किया। और देखिए यहाँ पर इसका भी content not verified, content not verified सबका सेम है। लेकिन यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, हम आप लोगों को बता दें, सबसे पहले जान लीजिए ये यदि आप में ये दिख रहा है इनकम्प्लीट, तो अभी जान लीजिए आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि आपने कंप्लीट नहीं किया है। अब देखिए जैसे आप प्रिंट आउट भी कीजिएगा, देख लीजिए जैसे आप प्रिंट आउट भी कीजिएगा तो एप्लीकेशन इज इनकम्प्लीट, देखिए यहाँ पर लिखा है एप्लीकेशन इज इनकम्प्लीट, तो भाई आपको तो प्रिंट मिल गया, समझ गए, आपको तो प्रिंट मिल गया, आपको प्रिंट मिल जाएगा। लेकिन यदि आपके फॉर्म पर, आप अपना फॉर्म चेक कीजिए प्रिंट आउट में, यदि आप
दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2024 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की सबसे बेस्ट बुक है। दोस्तों इस बुक में आप लोगों को सामान्य बुद्धिमत्ता एवं तर्क शक्ति, सामान्य ज्ञान एवं सामान्य जानकारी, प्रारंभिक अंक गणित, Hindi व English, साथ में तैंतीस सौ बहुविकल्पी प्रश्न, ग्यारह सौ पेपर, 20 प्रैक्टिस सेट और 100% न्यू सिलेबस पर आधारित ये बुक है चक्षु प्रकाशन। दोस्तों इस बुक के साथ इनकी प्रैक्टिस सेट भी आती है, जिसे पढ़कर आप अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकते हैं। दोस्तों आप लोग ये बुक और ये प्रैक्टिस सेट ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाइए, लिंक पे क्लिक करके इस बुक को ऑनलाइन परचेज कर लीजिए।
एप्लीकेशन इज इनकम्प्लीट दिख रहा है तो भाई ना आपका एडमिट कार्ड आएगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, आपका फॉर्म आधा अधूरा है, इतना समझ लीजिए, आपका फॉर्म आधा अधूरा है, एप्लीकेशन इनकम्प्लीट है। यदि जिसके भी फॉर्म पर यदि एप्लीकेशन इनकम्प्लीट दिख रहा है तो समझ लीजिए आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, आपका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। इतना आप लोग समझ गए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम लौटते हैं, यहाँ पर जो ये जो Content Not Verified दिख रहा है, ये जो Content Not Verified दिख रहा है ये क्या है? क्या हमारा फॉर्म रिजेक्ट होगा? नहीं दोस्तों, देख लीजिए यहाँ पर आपने पेमेंट स्टेटस, आपने पेमेंट भी कर दिया है। एप्लीकेशन स्टेटस की बात करें तो एप्लीकेशन रिसीव है आपका, समझ गए। एप्लीकेशन जो वेबसाइट के पास, जो SSC के पास आपका एप्लीकेशन मतलब कि क्या हो गया, तो जमा हो गया, मतलब SSC ने एक्सेप्ट कर लिया, आपका एप्लीकेशन जमा कर लिया, सब कुछ आपका कंप्लीट है, सब कुछ आप सभी सही तरीके से किए हैं। जिसमें ऐसा दिख रहा है समझ लीजिए उसका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, उसका एडमिट कार्ड आएगा, समझ गए दोस्तों, उसका एडमिट कार्ड आएगा। अब यहाँ पर Content Not Verified मतलब क्या, आपने अपना आधार कार्ड दिया है, दसवीं का नंबर दिया है, दसवीं का मार्कशीट अपलोड किया है, आधार कार्ड अपलोड किया है, जो भी डाटा फॉर्म फिलअप करते समय आपने SSC को दिया है, SSC एक्सेप्ट कर लिया, मतलब कि जमा हो गया, लेकिन वह वेरीफाइड नहीं हुआ है, मतलब समझ गए, मतलब वह वेरीफाइड नहीं हुआ है। आपने जो एप्लीकेशन दिया है तो एप्लीकेशन आपका रिसीव है, लेकिन अभी एप्लीकेशन का जांच नहीं हुआ है, इसीलिए आपका Content Not Verified दिख रहा है, समझ गए। Content Not Verified दिख रहा है, इससे डरने की कोई बात नहीं है। आपने एप्लीकेशन दिया, एप्लीकेशन SSC ने रख लिया, लेकिन अभी उसको चेक नहीं किया। जैसे चेक होगा तो यहाँ पर पेमेंट, यहाँ पर स्टेटस में बदलाव आ जाएगा। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर स्टेटस में बदलाव आएगा, कंटेंट वेरीफाइड का बदलाव आएगा, हम फटाफट वीडियो बनाकर आप लोगों को इसी चैनल पर बता देंगे। चैनल पे नए हैं और पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार की जानकारी के लिए। दोस्तों यदि आप में Content Not Verified दिख रहा है तो घबराना नहीं है, बशर्ते आपका इनकम्प्लीट नहीं दिखना चाहिए। यदि आपका फॉर्म में इनकम्प्लीट दिख रहा है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। यदि आप में कंप्लीट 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 और Content Not Verified दिख रहा है तो घबराने की कोई बात नहीं है। अब जैसे SSC आपके फॉर्म को चेक करके एक्सेप्ट कर लेगी, आपको सारा चीज एक्सेप्टेड नजर आ जाएगा, घबराने की बात नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।